नमस्कार, आप देख रहे हैं NEXT9NEWS और मैं हूं आपके साथ मनीष कुमार सैनी। Maharashtra में विधानसभा चुनाव को लेकर सियासी संग्राम तेज होता हुआ नजर आ रहा है। प्रदेश में एक ही चरण में 20 नवंबर को 288 सीटों पर मतदान होना है और 23 नवंबर को मतदान के नतीजे घोषित किए जाएंगे। उससे पहले प्रचार प्रसार का दौर तेज हो चला है। इसी कड़ी में एनसीपी प्रमुख और उप मुख्यमंत्री ajitpawar बारामती पहुंचे, जहां उन्होंने चुनाव प्रचार के दौरान ग्रामीणों से बातचीत की। वहीं मीडिया से बातचीत के दौरान पवार ने नवाब मलिक की उम्मीदवारी पर कहा कि किस-किस पार्टी से कौन-कौन उम्मीदवार रहेंगे, इसकी पूरी तस्वीर 4 तारीख को शाम 4 बजे तक साफ हो जाएगी। दूसरी तरफ से एनसीपी ajitpawar गुट की तरफ से नवाब मलिक को टिकट दिया गया है। इसके बाद से महायुति के अंदर बवाल मचा हुआ है। बीजेपी इसका खुलेआम विरोध करती हुई नजर आ रही है। भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता किरीट सोमैया ने कहा कि पार्टी नवाब मलिक के पक्ष में प्रचार नहीं करेगी, वो उन्हें हराने के लिए लड़ेगी। किरीट सोमैया ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी पहले से नवाब मलिक को चुनाव लड़ाने के खिलाफ है, जिसकी वजह से एनसीपी ने पहले नवाब मलिक की जगह उनकी बेटी सना मलिक को टिकट दिया। इसके बाद अंतिम क्षण में मानखुर्द शिवाजी नगर विधानसभा सीट से नवाब मलिक को टिकट दे दिया गया। समाजवादी पार्टी के 3 बार के मौजूदा विधायक अबू आजमी ने मानखुर्द शिवाजी नगर सीट से नवाब मलिक को टिकट दिए जाने पर सवालिया निशान खड़े कर दिए। उन्होंने कहा कि नवाब मलिक को टिकट देने पर भारतीय जनता पार्टी जो आपत्तियां जता रही है वो केवल दिखावा है। इस मुकाबले में नवाब मलिक को इसलिए लाया गया है ताकि मुस्लिम वोटों का विभाजन हो सके। इसी साल हुए लोकसभा चुनाव में ajitpawar की एनसीपी को 4 सीटें ही मिली थी। ऐसे में चुनाव में लड़ने के लिए 4 सीटों पर एनसीपी अपने उम्मीदवार उतारती हुई नजर आई थी। वहीं विधानसभा चुनाव में भी उन्हें कम से कम सीटें मिली हैं। ऐसे में पार्टी के नेता हर बार समझौता नहीं करना चाहते। भारतीय जनता पार्टी के दबाव के बावजूद नवाब मलिक को टिकट देकर ajitpawar को खुद को साबित करना चाहते हैं, क्योंकि मलिक उनकी पार्टी के शीर्ष नेताओं में से हैं और एक बड़ा मुस्लिम चेहरा भी हैं। ऐसे में नवाब मलिक का समर्थन खोने से लोकसभा चुनाव की तरह पार्टी को नुकसान उठाना पड़ सकता है। इस वजह से भी मलिक को टिकट दिया गया है। अब ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि Maharashtra में 288 विधानसभा सीटों पर होने वाले चुनावी समीकरण आखिर किसकी तरफ अपना रुख करते हुए नजर आते हैं। ऐसे में देखा जाए तो तमाम राजनीतिक पार्टी एक दूसरे के खिलाफ जिस तरह से माहौल बनाते हुए नजर आ रहे हैं और महायुति और एमवीए के बीच एक कड़ा मुकाबला देखा जा रहा है, तो मुकाबला दिलचस्प होने के आसार नजर आते दिख रहे हैं। अब ऐसे में इस मामले को लेकर आप क्या कुछ कहना चाहेंगे, आप अपनी राय हमें कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी देश और दुनिया से जुड़ी तमाम जानकारी के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।